मेरा हो मन सवदेशी मेरा हो तन सवदेशी मर जाओं तो भी मेरा हो वे कफन सवदेशी बागबटी जी ने ये जो कहा ना सुबह की लार बहुत कीम्ती होती है मैंने इस पर थोड़े कुछ एक्सपेरिमेंट किये पिछले एक आच साथ बहुत सारे कुछ पेशेंट ऐसे हैं जिनको diabetes है और diabetes की condition में आप जानते हैं कि कोई घाओ हो जाए घाओ तो जल्दी भरता नहीं तो मेरे पास ऐसे कुछ 8-10 पेशेंट है जिनको ऐसी ही condition है diabetes होने के कारण शरीर में फुनसी हो गई फोड़ा हो गया घाओ बढ़ गया वो भरता नहीं मैंने उनको दवाएं बंद किया होमियोपैथी का फिर मैंने का बईया बागबटी जी ने का कि सुबह की लार बहुत कीमती है तुम ऐसा करो सुबह उठते ही जो लार है ना उसको लगाओ तुमारे घाओ पे और आप देखेंगे चमतकार पंद्रे से बीस दिन में घाओ भरना शुरू तीन महिने में बिलकुल बराबर एक तो मेरे पास गैंगरीन का पेशेंट है गैंगरीन हुआ डॉक्टर कहता तब पैर काट नहीं पड़ेगा इसका कुछ होता नहीं अभी और कोई उसने विचारी ने साल बर लार लगा लगा के यह अपना ठीक कर लिया तब मेरे समझ में आया कि जानवर हमसे ज़्यादा होशे आ रहे है चोट लगते ही वो चाटना शुरू कर देते है फिर मैंने एक और एक्सपरिमेंट किया मेरे पास कुछ छोटे बच्चे हैं जिनको चश्मे हैं आँखों पर अब उनके माबाप बहुत परेशान है कि यह चश्मा कैसे उत्रे मोटे मोटे चश्मे हैं चोटे बच्चों तो मैंने उनको भी सिखा दिया देखो सवेरे सवेरे सोकर उठो और मुझा थूक आँख में लगाओ काजल की तरह से तो बच्चों ने चालू कर दिया बच्चे बहुत बोले होते हैं सीधे होते कोई भी बा किन उतर जाएंगे उम्र जादा बढ़ेगी तो थोड़ा दिन करना पड़ेगा कम उम्र में बहुत जल्दी उतर जाएगा आँखों की रोशनी बढ़ानी है तो मुँ की लार सुबह सुबह की आँखों में लगाईए काजल की तरह से और एक बताता हूँ एक बीमारी आती है जिसको हम कहते है कंजक्टिवाइटिस आँखों की बीमारी है अक्सर उसमें आँखें लाल हो जाती है आँखों में बहुत जलन होती है जैसे खून उतर आया हूँ आँखों में वो कंडिशन हो जाती है कोई भी आयुरुवेद की दवा आप खाएंगे तीन से चार दिन में ही बीमारी ठीक होती है लेकिन अपकी बार अगर ये बीमारी आये तो आप ये करना सुबह सुबह उठते ही मुँ की लार लगाना 24 गंटे के बाद आपको पता ही नहीं चलेगा बीमारी कहां गई 24 गंटे में ठीक होते है conjunctivitis अगर बच्चों में बच्चपन से आँखों के ऐसे कोई रोग है जैसे मेरे पास एक छोटा बच्चा है 8 साल का है उसका मैं ट्रीट्मेंट कर रहा हूँ उसकी आँखें टेड़ी है वो देखता कहीं है और दिखता कहीं है उसको ऐसा है अब उसके माता पिता गरीब है और वो आपरेशन का खर्चा नहीं उठा सकते उस बच्चे पर मैं यही एक्सपरिमेंट कर रहा हूँ लगबग मुझे चार साड़े चार महीना हो गया है और उसका टेड़ापन जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं बहेंगापन उसका बहेंगापन लगातार कम हो रहा है और आखों की पुतलियां बिलकुल बीच में सेट हो रहे तब मुझे थोड़ी जिग्यासा हुई और मैंने एक बहुत बड़े वैग्यानिक को पूछा दिल्ली में कि यह लार में क्या है एक्चुली इसका एक्टिव इंग्रेडियंट क्या है तो उन्होंने का भहिया, जितने active ingredient मिट्टी में हैं, वो सब लार में है तो मैंने आपको बता हैं, मिट्टी में 18 active ingredients हैं, लार में वो सब के सब हैं इसलिए लार शरीर के लिए बहुत ही कीमती है, बेश कीमती है, इसको कभी नश्ट नहीं करना इसकी मदद से आप बहुत सारे रोग ठीक करते हैं, और दो चार बाते बता दू, क्या क्या रोग और ठीक कर सकते हैं आपके शरीर में कोई दाग हो गया, धबबा हो गया, जैसे जल गए, जलने का दाग होता है न, उस पर नियमित रूप से सबेरे की लार की थोड़ी थोड़ी मालिश करते रही है, छे-ाट महीने में धगगा धबबा बिलकुल साफ हो जाए, जले हुए का धबबा, शरीर मे और कोई ऐसा अंग में सफेद दाग दिख रहा है, या काला दाग हो गया, या फलाना हो गया, धिमा का हो गया, एकजीमा हो गया मालो, खराब बीमारी की बात करूँ, एकजीमा हो गया, एकजीमा पर रोज सुबह की लार लगाईए, मालिश करते रही है, छे-ाट महीने के बात देखिएगा साफ, और एकजीमा से भी ज्यादा खराब बीमारी है, सोराइसिस, वो भी ठीक होती है, इसी लार से, बस इतना है कि साल भर करना पड़े, मुफत का इलाज है, फोकट का इलाज है, बागवट जी ने जितने भी इलाज बताये हैं, सब फोकट के और मुफ एक्सपरिमेंट करिए, फोड़े फिंसियों पर इसका एक्सपरिमेंट करिए, मैंने ये चारों एक्सपरिमेंट कियें, बहुत अच्छे रिजल्ट है, आप भी करिए, रिजल्ट आपको भी मिलेंगे, बस इतना ही है कि आप दूसरों को भी बताते जाएए, तो आपने अ दुख तो कम कर लिया आप दूसरों का भी कम कराईए ना तब ही मोक्ष जाएंगे